तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 का उपविजेता कौन रहा है? उपविजेता रनर अप में आपसे पूछ रहा हूं, तो आंसर होगा भारत। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अंडर 19 वर्ल्ड कप 2024 की, और इस बार ये इसका पंद्रहवां संस्करण था जो कि 19 जनवरी से लेकर 11 फरवरी 2024 तक हुआ। कहाँ पे हुआ? तो साउथ अफ्रीका में हुआ। मैं आपको ये भी बता दूं कि पहले ये श्रीलंका में होने वाला था, लेकिन आपको पता है श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड पे बैन लगा दिया था, प्रतिबंध लगा दिया था आईसीसी ने, तो फिर इसे शिफ्ट कर दिया गया था साउथ अफ्रीका में। ये हम पढ़ चुके हैं Current Affairs में। तो यहाँ पे ये अभी मैच हुआ और इसको जीत लिया ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया ने ये चौथी बार जीता है और इसने हराया भारत को। और इसमें प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे क्वेना मफाका, ये साउथ अफ्रीका से है। तो ये तो इस अंडर 19 वर्ल्ड कप की हमने बात कर ली, कहाँ पे हुआ, कौन जीता, किसको हराया, सब मैंने आपको बता दिया। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी फीफा फुटबॉल विश्व कप 2026 के लिए भारत में क्वालिफायर मैच ये कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा हैदराबाद में। आपको पता है फीफा वर्ल्ड कप 2026 ये तीन देशों में होगा, यूएसए, कनाडा और मैक्सिको। और इसके लिए जो क्वालिफायर मैच है वो भारत में होगा। तो फीफा वर्ल्ड कप के लिए कोई क्वालिफाइंग मैच ये पहली बार भारत में होगा, तो इंपॉर्टेंट है। कहां पे होगा? तेलंगाना के हैदराबाद में। और ये मैच किसके बीच होगा? भारत और कुवैत के बीच। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में टॉप पर पहुंचने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले गेंदबाज कौन बन गए? तो आंसर होगा जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह अभी टेस्ट फॉर्मेट में नंबर वन गेंदबाज ये बन चुके हैं। इससे पहले ये वनडे में और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में भी नंबर वन रह चुके हैं। तो इसी तरह से हमने कहा कि क्रिकेट में तीनों फॉर्मेट में टॉप पर रहने वाले विश्व के ये पहले गेंदबाज बन गए हैं। कौन? बुम बुम बुमराह, जसप्रीत बुमराह। फिर बताइए, अभी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का शुभंकर क्या है? तो आंसर होगा अष्टलक्ष्मी। तो अष्टलक्ष्मी जो रिप्रेजेंट करती है एक तितली को, और अभी इसे ही खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 का मैस्कॉट यानी कि शुभंकर बनाया गया है। बात करें खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024, ये इसका चौथा संस्करण होगा। कहाँ पे होगा? असम में होगा, असम के गुवाहाटी में। और मैस्कॉट याद रखना है अष्टलक्ष्मी है। 19 से लेके 29 फरवरी 2024 तक ये होंगे। टोटल 20 खेल इसमें शामिल किए जाएंगे, जिसमें 200 यूनिवर्सिटीज के एथलीट इसमें हिस्सा लेने वाले हैं। और इससे पिछला वाला जो हुआ था 2023 में, वो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का तीसरा संस्करण था, वो उत्तर प्रदेश में हुआ था, उसका शुभंकर जीतू था और उसमें टॉप पर रहा था पंजाब यूनिवर्सिटी। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी South Asian Football Federation under 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, और इसका आंसर भी मजेदार है। भारत और बांग्लादेश दोनों इसमें विजेता रहे। अब आप सोचो कि दोनों विजेता कैसे हो गए।
क्या कारण रहा वो मैं आपको बताऊंगा। पहले हम बात करते हैं ये है क्या, South Asian Football Federation under 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 ये है, जो कहाँ पे हुआ? ढाका बांग्लादेश में हुआ। और मैंने आपको बताया इसमें फाइनल में भारत और बांग्लादेश को संयुक्त रूप से विजेता घोषित कर दिया गया। ऐसा क्यों किया? क्योंकि फाइनल में दोनों का स्कोर बराबर था। फिर लास्ट में सिक्का उछाल करके भारत को विजेता भी घोषित कर दिया गया, पर वहां पे घरेलू दर्शकों और बांग्लादेश के खिलाड़ियों के विरोध के कारण फिर दोनों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित कर दिया। तो भारत और बांग्लादेश इसमें विजेता रहे। फिर बताइए, अभी हाल ही में स्विट्जरलैंड के जंक फ्राउजॉक में मशहूर आइस पैलेस में किसकी स्मारक पट्टिका लगाई गई? तो आंसर होगा नीरज चोपड़ा। तो स्विट्जरलैंड में एक स्थान है जंक फ्राउजोक, जिसे यूरोप का शिखर भी बोलते हैं, और यहाँ पर बर्फ से बना एक पैलेस है आइस पैलेस। वहां पे अभी एक स्मारक पट्टिका लगाई गई है जो कि नीरज चोपड़ा की है, जो कि एक सम्मान की बात है। यहाँ पे कई और भी महान खिलाड़ियों के स्मारक हैं, जैसे कि टेनिस प्लेयर रॉजर फेडरर हो गए, गोल्फ प्लेयर रोरी मैकलरॉय हो गए, इनके जैसे और भी कई स्टार प्लेयर्स हैं, और अभी उन्हीं में शामिल हो गए नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा का संबंध भाला फेंक से है। आपको पता हो तो 2022 में पद्मश्री इनको मिला था, 2022 में ही परम विशिष्ट सेवा पदक मिला था, 2021 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है, 2018 में इनको अर्जुन अवार्ड मिल चुका है। और कुछ चैंपियनशिप की बात करें तो अभी वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 जो कि बुडापेस्ट में हुई थी, उसमें इन्होंने गोल्ड जीता। टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने गोल्ड जीता था और ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले पहले एथलीट बने थे ये 87.58 मीटर दूर भाला फेंक करके। और ये उन्होंने जीता था 7 अगस्त 2021 को, इसीलिए 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाते हैं। और पुणे में जो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट स्टेडियम है उसका नाम नीरज चोपड़ा के नाम पे रखा गया। इन्हें स्विट्जरलैंड टूरिज्म का फ्रेंडशिप एम्बेसडर भी बनाया गया था। तो इनसे संबंधित ये सारे पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी चेन्नई ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा सुमित नागल ने। अच्छा, पहले तो ये याद रखना कि सुमित नागल का संबंध किस खेल से है, तो टेनिस खिलाड़ी हैं ये। और अभी उन्होंने Chennai open challenger ATP tournament 2024 में मेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है। किसे हराया इन्होंने? तो लुका नार्दी को हराया है, वो इटली के हैं। और सुमित नागल की इस जीत के साथ ही वो पहली बार एटीपी रैंकिंग में टॉप 100 में शामिल हो गए हैं। अच्छा, इसमें मेंस डबल का खिताब भी भारतीयों ने जीता है, तो उनका नाम भी मैं आपको बता रहा हूं, राजकुमार रामनाथन और साकेत माइनेनी। अच्छा, यहाँ पे टेनिस की बात चल रही है, तो टेनिस का जो सबसे बड़ा टूर्नामेंट होता है जिसे हम ग्रैंड स्लैम कहते हैं, जो आपको पता है साल में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं। 2024 की ही हम बात करेंगे अब, 2023 में बहुत रिवीजन कर लिया हमने, और अब 2024 का पहला तो हो भी चुका है ऑस्ट्रेलियन ओपन, तो हम इन्हीं को रिवाइज करते रहेंगे अब जब भी टेनिस का प्रश्न आएगा। जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन हो गया तो उसका रिवीजन करते हैं। देखो, तो एक तो याद रखेंगे कि वुमेन सिंगल किसने जीता था इसमें, आर्यना सबालेंका ने जीता है। साथ में ये भी याद रखा करें किस देश की प्लेयर है, ये बेलारूस की टेनिस प्लेयर है। और मेन सिंगल टाइटल ये जेनिक सिनर ने जीता है। ये इटली के टेनिस प्लेयर है। और इस बार मेंस डबल भी आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि भारतीय जोड़ी विजेता रही है। कौन? रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन की जोड़ी। मतलब इसमें एक भारतीय हैं और इनके जो जोड़ीदार हैं वो ऑस्ट्रेलिया के हैं। मैथ्यू एबडेन ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, रोहन बोपन्ना ये हमारे हैं। ध्यान रखना, इनका नाम पूछा जाएगा आपके आने वाले एग्जाम में। और हमने ये भी पढ़ा था कि ये रैंकिंग में नंबर वन आ गए थे और सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बने थे नंबर वन आने वाले। ध्यान रखना इनके बारे में। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा निमहंस को। निमहंस ये एक इंस्टीट्यूट है जिसका फुल फॉर्म हो गया national institute of mental health and neuroscience. और अभी इसको हेल्थ प्रमोशन के लिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 2024 के नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया है। ये पुरस्कार उन्हें मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण को बढ़ावा देने के लिए दिया गया है। पुरस्कार की बात करें, इस पुरस्कार को कौन देता है? मैंने आपको बताया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन देता है। पुरस्कार का नाम याद रखना नेल्सन मंडेला पुरस्कार है। कब से दिया जा रहा है? 2019 से। हेल्थ सेक्टर में सर्वश्रेष्ठ काम करने के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। देखो पहले डब्ल्यू एच ओ की भी बात कर लेते हैं क्योंकि यही ये पुरस्कार देता है। तो तीन चीजें याद रखना, इसका स्थापना हुआ था 7 अप्रैल 1948 को, इसीलिए 7 अप्रैल को आप वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हो। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और अध्यक्ष कौन है? तेद्रोस अधानोम है। बाकी नेल्सन मंडेला जी के नाम पे ये पुरस्कार दिया जाता है, तो उनकी भी हमें पता होना चाहिए कुछ बातें। आप जानते ही होंगे वे साउथ अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति थे, या यूं कहूं कि साउथ अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति रहे थे 1994 से लेकर 99 तक। उन्हें साउथ अफ्रीका का गांधी भी कहा जाता है। जैसे महात्मा गांधी जी को भारत में बापू कहते हैं ना, वैसे ही उनको वहां पे मदीबा कहते हैं। मदीबा का अर्थ होता है पिता के समान। और आपको बता दूं कि उन्हें 1993 में शांति का, पीस का नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। और मैंने आपको बताया है कि हमारा जो भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, जिसे आप कहते हो भारत रत्न, वो दो विदेशी नागरिकों को मिल चुका है। बताया ना मैंने आपको कई बार, बताया ना, उसमें से एक यही है नेल्सन मंडेला जी। अब दूसरे विदेशी नागरिक कौन है, इसका उत्तर आप लोग देंगे। और इनके सम्मान में एक दिवस भी होता है, नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे, वो 18 जुलाई को मनाते हैं। तो इनसे संबंधित ये कुछ पॉइंट्स आपको याद होने ही चाहिए। बाकी ये ऑप्शन मैंने आपके लिए खास लिखे हैं, आपका अच्छा रिवीजन हो जाएगा। जैसे कि 60 पैराशूट फील्ड अस्पताल, अभी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 इनको मिला था संस्थागत श्रेणी में, इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में। और गीता प्रेस गोरखपुर आप जानते हो 2021 के लिए गांधी शांति पुरस्कार मिला था। ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। और ये नाम भी याद रखना, अली अबू अव्वाद और डैनियल बरेनबोइम। क्यों याद रखना? अभी इंदिरा गांधी पुरस्कार इनको मिला था। ऊपर वाला जो है ये इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार है और ये इंदिरा गांधी पुरस्कार है, इसलिए मैंने साथ में लिख दिया, आप कंफ्यूज न हो। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा प्यारेलाल शर्मा को। तो प्रतिष्ठित संगीतकार हैं प्यारेलाल शर्मा, जिनको अभी लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें यह पुरस्कार Lakshmi Narayan global music festival में एल सुब्रमण्यम और कविता सुब्रमण्यम के द्वारा प्रदान किया गया। तो प्यारेलाल शर्मा, इनको उनके मशहूर गीत माय नेम इज लखन उसके लिए जाना जाता है। और संगीत में अगर आपका इंटरेस्ट है, रुचि है, तो संगीत के क्षेत्र में एक फेमस जोड़ी का नाम आपने जरूर सुना होगा, लक्ष्मीकांत और प्यारेलाल की जोड़ी। तो ये वही हैं प्यारेलाल, जिसमें लक्ष्मीकांत का तो निधन हो चुका है। इन दोनों की जोड़ी ने हिंदी सिनेमा में बहुत फेमस सॉन्ग दिए हैं। और मैं आपको बता दूं कि इनका नाम एक और कारण से हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि प्यारेलाल शर्मा इनको अभी पद्म भूषण भी दिया गया 2024 में, और अब ये लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी दिया गया। और इस बार ये इस पुरस्कार का 33वां संस्करण है, जिसकी स्थापना, इस पुरस्कार की स्थापना की बात करें 1992 में एल पिता और गुरु वी लक्ष्मी नारायण की याद में इस पुरस्कार की स्थापना की थी। बाकी ऑप्शन भी मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट लेकर के आया हूँ। बी आर कंबोज, अभी एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार इनको मिला। एम एस स्वामीनाथन आप जानते ही हो, हमारे हरित क्रांति के जनक इनको कहा जाता है। अभी भारत रत्न इनको मिला है, तो ये नाम आप जरूर ध्यान में रखेंगे। बाकी टैगोर साहित्य पुरस्कार मिला अभी सुकृता पॉल कुमार को, और मरणोपरांत तेंजिंग नोर्गे पुरस्कार मिला अभी सविता कंसवाल को। इंपॉर्टेंट नाम है ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताओ, हाल ही में किसे केपीपी नाम्बियार पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा एस सोमनाथ को। तो अभी institute of electrical and electronic engineers Kerala ने इसरो के जो अध्यक्ष हैं कौन, एस सोमनाथ, इनको 2024 के लिए केपीपी नाम्बियार पुरस्कार से अभी सम्मानित किया है। ये पुरस्कार इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के अग्रणी केपीपी नाम्बियार की याद में दिया जाता है, जो कि institute of electrical and electronic engineers Kerala के संस्थापक अध्यक्ष थे। तो ये जो पुरस्कार है ये मानवता के लिए टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए व्यक्तियों या समूहों को दिया जाता है। तो इस बार दिया गया ये एस सोमनाथ को, जो कि कौन है, इसरो के 10वें नंबर के चीफ है, हेड है। अभी इनकी एक ऑटोबायोग्राफी आई थी, आपको याद होगा, निलावू कुदिचा सिम्हांगल उसका नाम है, जो कि मलयालम भाषा में लिखी गई है। अच्छा, इसरो से भी आपको याद आएगा, अभी इसरो को लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बाकी ऑप्शन आप देखो, ये हमारे पूर्व चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, अभी असम का सर्वोच्च सम्मान इनको मिला था, जिसे आप कहते हो असम वैभव। बाकी अभी शीर्षेंदु मुखोपाध्याय की बात करेंगे, 2023 का कुवेंपु पुरस्कार मिला था। और सुकृता पॉल कुमार की बात करें तो सॉल्ट एंड पेपर के लिए रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार इनको मिला था। तो सारे नाम इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में राष्ट्रीय महिला दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा तेरह फरवरी को। आप जानते हो हर साल तेरह फरवरी को हम नेशनल वुमेन्स डे के रूप में मनाते हैं। क्यों मनाते हैं ये भी आपको पता है। सरोजिनी नायडू जी की जयंती होती है, जो कि भारत की पहली महिला गवर्नर थी, उत्तर प्रदेश की थी वो। इस बार हमने उनकी 145वीं जयंती मनाई है। वे भारत की कोकिला के नाम से मशहूर एक कवयित्री थी। उन्हें नाइटेंगल ऑफ इंडिया और बुलबुले हिंद भी कहा जाता है। उनका जन्म हैदराबाद में हुआ था। और मैं आपको ये भी बता दूं कि वो इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष रही थी। 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता उन्होंने की थी। उनकी कुछ फेमस पुस्तकें भी हैं, जैसे कि जिसमें ये सबसे फेमस है Bazaar of Hyderabad, the golden threshold भी इंपॉर्टेंट है, द बर्ड ऑफ टाइम हो गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स इनकी है। अच्छा, महिलाओं से संबंधित दो दिवस मैंने आपको और बताए हैं। एक तो होता है भाई, ये तो हमारा क्या हो गया, राष्ट्रीय महिला दिवस, नेशनल वुमेन डे। एक अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस होता है और एक अंतरराष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस होता है। आप मुझे बताओ ये कब मनाते हैं? इसका उत्तर मैं अभी आपको दूंगा, लेकिन पहले आप कोशिश कर लो। और ये अंतरराष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस वाला अभी जो रिवीजन वाली क्लास में आपकी करा रहा हूँ, अभी अक्टूबर महीना पूरा हमने खत्म कर लिया, 2023 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हम लोग रिवीजन कर रहे हैं। कोई नए स्टूडेंट हो तो उनको मैं बता दूं, जिसमें अक्टूबर महीना अभी हमने खत्म किया है, तो वहीं पे ये प्रश्न मैंने आपको करवाया भी है। चलो इतना तो हिंट मिल गया आपको, अक्टूबर में मनाते हैं ये दिन, बताओ कब मनाते हैं। मैं आपको आंसर करूं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि 13 फरवरी को एक और दिन होता है, वर्ल्ड रेडियो डे, और इस बार इसकी थीम है radio a century informing, entertaining and educating. अब फिर बताइए, अभी हाल ही में विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 फरवरी को। तो हर साल 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप कह सकते हो विश्व स्तर पर दालों के महत्व और उसके माध्यम से प्राप्त होने वाले पोषक तत्वों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए ये दिन मनाते हैं। इस बार की थीम है दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोगों, यानी कि pulses, nourishing soils and people. पहली बार इस दिन को 2019 में मनाया गया था। और आपको बता दूं कि 2016 को दलहन के लिए अंतर्राष्ट्रीय वर्ष इंटरनेशनल ईयर ऑफ पल्सेस के रूप में मनाया गया था। अभी आपको याद होगा लास्ट टाइम 2023 को बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में आपने इसको मनाया था। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में विश्व यूनानी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 फरवरी को। तो हर साल 11 फरवरी को वर्ल्ड यूनानी डे के रूप में मनाया जाता है। ये दिन भारतीय यूनानी विद्वान अजमल खान की जयंती को मनाया जाता है। उन्हें भारत में यूनानी चिकित्सा का प्रणेता माना जाता है। और इस बार की थीम है यूनानी चिकित्सा एक पृथ्वी एक स्वास्थ्य। पहली बार इस दिन को 2017 में हैदराबाद के केंद्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्था में मनाया गया था। और मैं आपको बता दूं कि पूर्वोत्तर का पहला यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? तो याद रखना असम के सिलचर में। वैसे हमारे आयुष मंत्री कौन है? सर्बानंदा सोनोवाल है, जिनके पास आपको पता है शिपिंग मंत्रालय भी है। और आयुष की फुल फॉर्म क्या होती है पूछे तो आयुर्वेदा योगा एंड नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी। और वैसे 11 फरवरी को आप ध्यान रखें, विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी होता है। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना इसे कहाँ पे शुरू करने की अभी घोषणा की गई? तो आंसर होगा राजस्थान में। तो अभी राजस्थान सरकार ने अपना बजट पेश किया था। राजस्थान की जो वित्त मंत्री हैं दिया कुमारी, जो कि वहाँ पे डेप्यूटी सीएम भी है, और अभी उन्होंने बजट पेश किया। इसमें इसमें सरकार ने कई सारी घोषणाएं की है। उन्हीं में से एक इंपॉर्टेंट योजना निकल के आती है ये मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना। तो आप कह सकते हो ये मुख्य रूप से मजदूरों और रेहड़ी पटरी वालों के लिए है, जो मतलब ठेला वगैरह लगा करके अपने सामान बेचते हैं। और इसमें कहा कि इस योजना में उन लोगों को शामिल किया जाएगा जिनकी उम्र 18 से लेकर 45 वर्ष के बीच में है। और क्या होगा इस योजना में? तो इस योजना के अंतर्गत उन लोगों को 60 रुपए से लेकर 100 रुपए का प्रीमियम भरना होगा हर महीने, जब तक वो 60 साल के नहीं हो जाते। और जब वो 60 साल के हो जाएंगे उसके बाद सरकार हर महीने पेंशन के रूप में उनको 2000 रुपए दिया करेगी, क्योंकि एक तरह से पेंशन योजना ही है ना ये। अब आप कहोगे कि पेंशन तो वैसे भी मिलती है, जो वृद्धावस्था पेंशन होती है वो तो वैसे भी दी जाती है, जिसे आप कहते हो मुख्यमंत्री वृद्ध जन सम्मान पेंशन, तो वो तो मिलेगी सही, उसके अलावा है। बात समझ में आई? एक बार फिर से देखो किस किस के लिए है, मजदूरों और रेहड़ी पटरी वालों के लिए है ये। उनकी उम्र 18 से लेकर 45 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। उनको 60 साल की उम्र तक 60 रुपए से लेकर 100 रुपए तक प्रीमियम भरना होगा हर महीने। जब 60 साल उनके पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद सरकार उनको हर महीने 2000 रुपए दिया करेगी। और इसके लिए राज्य सरकार ने 350 करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया है। यह है मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना। अच्छा, पेंशन से आपको याद आएगा, अभी हमने पढ़ा था पुरानी पेंशन योजना को शुरू करने वाला पहला पूर्वोत्तर राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा सिक्किम बना था। और अगर मैं आपसे पूछूं कि अटल पेंशन योजना आपने सुना होगा, ये कब शुरू हुई थी? 9 मई 2015 को। और विश्वकर्मा जी से याद आएगा, अभी मोदी जी ने प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना शुरू की थी, कब लॉन्च की थी? 17 सितंबर 2023 को। जिसमें आपको पता है, आपको पता है क्या होता है, जिसमें कारीगरों को, कारीगर जैसे कि लुहार, सुनार, कुम्हार, कोई मूर्तिकार हो गया, बड़ई हो गया, नाई हो गया, तो इस तरह से 18 सेक्टर चुने गए हैं और इनको लोन दिया जाएगा, ब्याज मुक्त लोन दिया जाएगा। और अभी हमने पढ़ा था कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लागू करने वाला पहला यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में मुख्यमंत्री वयोश्री योजना 2024 के तहत 3000 रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा किसने की है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो अभी महाराष्ट्र सरकार ने मुख्यमंत्री वयोश्री योजना शुरू की है। इसमें क्या होगा? तो इसमें लोग जो शारीरिक या मानसिक विकलांगता से पीड़ित है उन्हें 3000 रुपए दिए जाएंगे। इसमें लगभग 15 लाख वरिष्ठ नागरिकों को लाभ मिलेगा जिनकी उम्र पैंसठ वर्ष से ऊपर है।
फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी को शुरू किया, कहाँ पे? तो आंसर होगा महाराष्ट्र और गुजरात। तो जैसा कि नाम से क्लियर है, जो महिलाएं मां बनने वाली है उनके लिए है ये पहल। इसमें क्या होगा, अगर कोई महिला प्रेग्नेंट है तो उसके दूसरे तिमाही से लेके बच्चे के एक वर्ष पूरे होने तक उस महिला और उसके परिवार के सदस्यों को समय-समय पर ऑडियो संदेश भेजे जाएंगे, जिसमें यह बताया जाएगा कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान क्या-क्या करना है, किन-किन बातों का ध्यान रखना है। जब बच्चा हो जाएगा तो बताया जाएगा कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कैसे देखभाल करनी चाहिए। इसमें बहत्तर सप्ताह तक, या यूं कह दूं कि बहत्तर सेवेंटी टू ऑडियो संदेश भेजे जाएंगे और इस ऑडियो में एक काल्पनिक डॉक्टर अनीता नाम से आवाज आएगी आपको, मतलब एक आ, लेडी की आवाज आएगी, उसको बताया जाएगा कि ये डॉक्टर है जिसका नाम अनीता है। तो याद रखना, अभी इसे महाराष्ट्र और गुजरात में शुरू किया गया है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस राज्य ने घर घर राशन योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा पंजाब ने। तो पंजाब के मुख्यमंत्री कौन? भगवंत मान। तो अभी उन्होंने पंजाब के अमलोह से घर घर राशन योजना को शुरू किया है, जिसका उद्देश्य है गरीबों को आसानी से राशन उपलब्ध कराना, साथ ही सार्वजनिक वितरण प्रणाली को सुलभ बनाना। तो इसमें जो राशन मिलेगा उसका लाभार्थियों को उनके घर पर ही पहुंचा दिया। फिर बताओ, अभी हाल ही में भारत का सबसे बड़ा बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ में। तो अभी याद रखना, भारत का सबसे बड़ा battery energy storage system plant जो कि सोलर एनर्जी पर, सौर ऊर्जा पर आधारित है, और ये अभी शुरू हुआ है छत्तीसगढ़ में। मतलब है तो ये सोलर प्लांट ही, लेकिन आपको पता है सोलर प्लांट में क्या होता है, दिन में सूर्य की एनर्जी से ऊर्जा बनती है, रात के टाइम पे सूर्य नहीं होता तो एनर्जी नहीं बनती है। लेकिन यहाँ पे क्या करा इन्होंने, बैटरी भी रख दी है, तो बैटरी दिन के समय चार्ज हो जाएगी और रात के समय इस बैटरी से ही ऊर्जा ले लेंगे। तो मतलब इस प्लांट में दिन में भी एनर्जी मिलती रहेगी जो सूरज की रोशनी से मिलेगी, और रात में भी एनर्जी मिलती रहेगी जो कि बैटरी से मिलेगी, जो कि दिन में चार्ज हो गई थी। तो इसीलिए कहा यह भारत का सबसे बड़ा बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम आधारित सोलर एनर्जी प्लांट है। कहां पे शुरू हुआ याद रखना, छत्तीसगढ़ में। और इसमें कहा गया कि हर दिन पांच लाख यूनिट बिजली का उत्पादन होगा, होगा और लगभग साढ़े चार लाख मैट्रिक टन कार्बन उत्सर्जन में कमी आएगी। इसको किसने बनाया, इसकी स्थापना किसने की? सोलर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और छत्तीसगढ़ पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी ने। बनाने में लागत आई 960 करोड़ रुपए। और इस प्लांट को आप यूं भी कह सकते हैं ये देश का पहला ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम। फिर अगला प्रश्न क्या है, अभी पुरानी पेंशन स्कीम बहाल करने वाला उत्तर पूर्व का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा सिक्किम। तो अभी सिक्किम के जो मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग, अभी उन्होंने पुरानी पेंशन स्कीम बहाल करने की घोषणा कर दी है। तो अब 1 अप्रैल 2006 या उसके बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारियों को पुरानी पेंशन स्कीम के तहत पेंशन दी जाएगी।
आपको बता दूं कि 2004-5 से पुरानी जो पेंशन योजना है उसको बंद कर दिया गया था। भारत सरकार ने इसे बंद करके 1 जनवरी 2004 से नई पेंशन योजना लागू कर दी थी, जिसे पश्चिम बंगाल को छोड़ करके धीरे-धीरे सभी राज्यों ने अपना लिया था। तो अब उस पुरानी पेंशन स्कीम को वापस से लागू करने वाला, उसे फिर से बहाल करने वाला, याद रखना, उत्तर पूर्व का ये पहला राज्य बन गया है सिक्किम। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में देश की पहली हाइपर वेलोसिटी एक्सपेंशन टनल जिसका नाम है जिगर थंडा एस टू का विकास किसने किया, किसने डेवलप्ड किया इसको? तो आंसर होगा आईआईटी कानपुर ने। तो अभी आईआईटी कानपुर ने देश की पहली हाइपर वेलोसिटी एक्सपेंशन टनल बनाई है। मतलब आप फोटो से देखो, ये फोटो में जो आप पाइप देख रहे हो ये एक तरह की टनल समझो, और इसमें अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव करेगा तो वो हाइपरसोनिक स्पीड से मूव करेगा। अब इसका फायदा क्या होगा, तो इसमें आपको हाइपरसोनिक कंडीशन मिल जाएगी, जिससे आप ये स्टडी कर पाओगे या कोई टेस्टिंग कर पाओगे। आ, मिसाइलों को, जो हाइपरसोनिक मिसाइलें होती है उस पर कोई एक्सपेरिमेंट आप करना चाहते हो, उसकी स्टडी करना चाहते हो, तो वो यहाँ पे हो पाएगी और इससे इनोवेशन में मदद मिलेगी। तो इसका नाम याद रखना एस टू या जिगर ठंडा इसका नाम रखा है। अच्छा, साउंड की जो स्पीड होती है ना, उसे कहा जाता है वन मैक, और अगर किसी ऑब्जेक्ट की अगर स्पीड वन और फाइव मैक के बीच में होती है तो उसे सुपरसोनिक स्पीड कहा जाता है। जैसे हमारी जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो सुपरसोनिक मिसाइल है, इसका मतलब उसकी स्पीड वन से लेके फाइव मैक के बीच में है। और अगर फाइव मैक से ज्यादा किसकी स्पीड होती है तो उसे हाइपरसोनिक स्पीड कहा जाता है। अच्छा, फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर का दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने? तो आंसर होगा विमान प्रसाद। तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या मंदिर में श्री राम भगवान के दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता बन गए हैं। ये फिजी देश के डेप्यूटी पीएम है, नाम है विमान प्रसाद। तो इनको भी हमारे श्री राम मंदिर का प्रसाद मिल गया। फिजी देश से आए थे विमान में बैठ करके प्रसाद खाने भाई साहब, तो विमान प्रसाद इनका नाम है। राम मंदिर की बात करेंगे तो राम मंदिर आप जानते ही हो, इसका निर्माण अगर पूछे किस शैली में किया गया तो वैसे आप जानते हो नॉर्थ इंडिया में जितने भी मंदिर हैं वो नागर शैली में उनका निर्माण होता है, जबकि साउथ में द्रविड़ शैली। तो इसका निर्माण हुआ नागर शैली में। मंदिर को किसने बनाया वास्तुकार पूछेंगे तो श्री चंद्रकांत सोमपुरा ने बनाया। इसमें जो राम जी की मूर्ति है तो मूर्तिकार का नाम पूछ सकते हैं, अरुण योगीराज ने बनाई है। और अयोध्या में ये मंदिर है तो अयोध्या स्टेशन का नाम अभी अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन हो गया। उसी तरह से अयोध्या में जो एयरपोर्ट है उसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया और उसका नाम महर्षि वाल्मीकि जी के नाम पे कर दिया गया। और वैसे मैं आपको बता दूं, अयोध्या मंदिर के ऊपर यानी कि राम मंदिर के ऊपर मैंने पूरा एक कंप्लीट वीडियो आपको बना करके दिया। हर तरह के प्रश्न आपको उसमें मिल जाएंगे, राम मंदिर से संबंधित भी और अयोध्या से संबंधित भी। जो भी अभी Current Affairs के प्रश्न आपके आए हैं, जैसे अभी जीआई टैग मिला या कुछ नाम चेंज हो गए, वो सब आपको वहां मिल जाएंगे। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो देख लेना। सिंपल सा सर्च मारना यूट्यूब में, वैसे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे लेकिन प्लेलिस्ट में नहीं मिलते, तो सर्च मार लिया करो, लिखा करो सबसे पहले CRACK EXAM अपने चैनल का नाम और उसके बाद जो भी टॉपिक है राम मंदिर लिख देना। अच्छा, एक आपको याद होगा अभी फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन, ये अभी भारत आए थे। क्यों? हमारे रिपब्लिक डे पे हमारे चीफ गेस्ट थे। और फिजी की अगर हम बात करते हैं तो फिजी आप जानते हो कैपिटल इसकी सुवा है, करेंसी है फिजियन डॉलर और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? सितवेनी राबुका। आपको याद होगा 2023 में बारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का आयोजन ये फिजी में ही हुआ था और पिछले साल फिजी और पापुआ न्यू गिनी का सर्वोच्च सम्मान दिया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। ध्यान रखना ये बातें। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र को किस राज्य में स्थापित किया गया? तो आंसर होगा तेलंगाना। तो अभी पूर्व जो हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी और केंद्रीय पर्यटन व संस्कृति मंत्री हैं जी किशन रेड्डी जी, अभी इन दोनों ने मिलकर के तेलंगाना के हैदराबाद में दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किया है। तो दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र ये भारत की संगीत नाटक अकादमी का क्षेत्रीय कार्यालय है, या आप यूं भी कह सकते हो कि संगीत नाटक अकादमी का दक्षिण भारत में खोला गया ये पहला केंद्र है। तो इस केंद्र की स्थापना का मुख्य उद्देश्य दक्षिण भारत की संस्कृति जैसे कि संगीत, नाटक और नृत्य कलाओं को प्रोत्साहन देना है। संगीत नाटक अकादमी की बात करें, इसकी स्थापना होती है 31 मई 1953 को। ये संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। नई दिल्ली में मुख्यालय हो गया और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं संध्या पुरेचा। वहीं इसके पहले अध्यक्ष की बात करें तो उनका नाम है राजमन्नार। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में फिनलैंड में नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो आंसर होगा अलेक्जेंडर स्टब। तो फिनलैंड के ये पूर्व प्रधानमंत्री रहे थे अलेक्जेंडर स्टब, जिन्होंने अभी फिनलैंड के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव जीत लिया है। फिनलैंड के नए राष्ट्रपति बन गए हैं ये अलेक्जेंडर स्टब। अच्छा, इनके नाम को आप ऐसे याद रख सकते हो, आपको पता है फिनलैंड को क्या कहते हैं? झीलों का देश कहते हैं। तो झीलों का देश कहते हैं, बहुत सारी झीलें हैं वहां पे। तो वहां के राष्ट्रपति क्या करते हैं, हर झील में अपना टब रखते हैं और फिर वहीं पे बैठ के नहाते हैं। तो अलेक्जेंडर स्टब, तो ऐसे हल्की हिंट मिल जाएगी आपको। बात फिनलैंड की है तो पहले ये देखो मैप में फिनलैंड, कैपिटल आपको पता है हेलसिंकी होती है, करेंसी आपने कहा यूरो है। प्रधानमंत्री कौन है? पेट्री ओर्पो है। और अब प्रेसिडेंट बन गए अलेक्जेंडर स्टब। आपको याद होगा पिछले साल हमने पढ़ा था वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में फिनलैंड टॉप पे रहा था, भारत उसमें 126 नंबर पे था। मैंने आपको बताया फिनलैंड को झीलों का देश कहते हैं। अच्छा, भारत में किस शहर को झीलों की नगरी कहा जाता है? तो उदयपुर को कहते हैं, जो आपको मिलेगी राजस्थान में। और नहरों का देश किसे कहा जाता है? पाकिस्तान को कहा जाता है। लेकिन अगर पूछे नहरों का शहर तो यह है वेनिस। कुछ ऑप्शंस भी मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट लेकर के आया हूं, ये बिल्कुल अभी लेटेस्ट 2024 वाले ही हैं, बिल्कुल ध्यान से सुनना। ओलजास बेक्टेनोव ये अभी कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बने। नायब बुकेले अभी अल सल्वाडोर के प्रेसिडेंट बने। तो अहमद अवद बिन यमन देश के प्रधानमंत्री बने थे। तो 2024 के ये चार इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट मैंने आपको यहाँ पे करवाए हैं, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
डिजिटल के नए एमडीसीओ कौन बने? तो आंसर होगा नवीन ताहिलियानी। तो अभी नवीन ताहिलियानी ये टाटा डिजिटल के नए एमडीसीओ बन गए हैं और वे किनका स्थान लेंगे? प्रतीक पाल का स्थान लेंगे। टाटा डिजिटल ये टाटा सन्स की ही सब्सिडरी कंपनी है और ये जो टाटा डिजिटल है इसकी स्थापना भी 2019 में ही हुई थी। और ये जो नवीन ताहिलियानी है ये अभी टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस में एमडीसीओ थे, जो कि अब टाटा डिजिटल के नए एमडीसीओ होंगे। बाकी उपेंद्र द्विवेदी का नाम जरूर याद रखेंगे, भारतीय सेना में अभी उप प्रमुख वाइस चीफ बने हैं। और Anil Kumar Lahoti telecom regulatory authority of India के अध्यक्ष बने, तो दलजीत सिंह चौधरी सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल बने थे। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगला प्रश्न में पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा नवाफ सलम को। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अच्छा आप पहले बताओ इसका मुख्यालय कहाँ पर है, हेडक्वार्टर? तो आंसर होगा हेग, नीदरलैंड में। तो अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के नए अध्यक्ष बन गए हैं कौन? नवाफ सलाम। ये किस देश के हैं ये जरूर याद रखना, ये किस देश के हैं? लेबनान के हैं। लेबनान की कैपिटल पता है ना क्या होती है? बैरूत होती है। इन्होंने किनका स्थान लिया? अमेरिका के जॉन ई डोनोग्यू का स्थान लिया है। अच्छा ये तो बने हैं अध्यक्ष, इनके अलावा एक उपाध्यक्ष भी बनाए गए हैं, उनका नाम है जूलिया, महिला है वो, जूलिया उनका नाम है। वो किस देश की है? वो युगांडा की है। युगांडा की कैपिटल पता है आपको क्या होती है? कंपाला होती है। वो शक्तिमान वाला कपाला नहीं, कंपाला। कंपाला न्यूज में जरूर था अभी, बताओ क्यों? क्योंकि अभी नॉन अलाइन मूवमेंट यानी कि गुट निरपेक्ष आंदोलन की बैठक यहाँ पे हुई थी, तब हमने इसके बारे में पढ़ा था। तो अभी सिंपल सा बात करते हैं प्रश्न पे, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अध्यक्ष का नाम याद रखना है, नवाफ सलम है। ऐसे याद कर लो, देखो एक छोटी सी हिंट मैं आपको दे रहा हूँ, एक ट्रिक हो जाएगी भाई। जो कोर्ट के जज होते हैं वो सबसे बड़े होते हैं, जैसे हाई कोर्ट के जज बड़े मानते हैं, उनसे भी बड़े सुप्रीम कोर्ट के जज हम कहते हैं। और ये तो इंटरनेशनल कोर्ट के जज है, ये तो बहुत ही बड़े हो गए, ये तो अपने आप को नवाब समझते हैं, हम तो नवाब है भाई, तो ऐसे हो जाएगा नवाब। ये कहते हैं हम नवाब है, सलाम मारो हमें, सलाम ठोको, सलाम भाई, तो नवाब सलाम हो गए। ये जरूर याद रखना किस देश के हैं, लेबनान के हैं, क्योंकि एग्जाम में कंट्री पूछ लेते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा एक एग्जाम में कंट्री पूछी गई थी। और उपाध्यक्ष भी जूलिया नाम याद रखना, जूलिया तो आपको याद रहेगा, जूली जूली, ये युगांडा की है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करें तो आपको बताइए यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का ये एक अंग है, यूएनओ के छह अंग होते हैं जिसमें से ये भी एक है। और इसकी खास बात क्या है, क्या है? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो पांच अंग है उनका मुख्यालय आपको हेडक्वार्टर में मिलेगा। एकमात्र ये ऐसा उसका बॉडी है, एक ऐसा अंग है जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क के बाहर है। कहाँ पे है? मैंने आपको बताया, हेग नीदरलैंड में है। और इसका काम क्या होता है? देशों के बीच सामान्य विवादों का फैसला करता है, ये अंतर्राष्ट्रीय कानूनी मुद्दों पर यह राय वगैरह देता है। इसकी स्थापना हुई थी 1945 में ही। इसमें याद रखना 15 न्यायाधीश होते हैं और इन 15 में वैसे एक भारतीय भी है अभी। कौन है? दलबीर सिंह भंडारी उनका नाम है। क्या नाम है? दलबीर भंडारी उनका नाम है। अब ऑप्शन पे चलो देखो, ये डेनिस फ्रांसिस का याद रखना नाम, ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जिसे विश्व की लघु संसद भी बोलते हैं। अब मैंने जो आपको कहा था ना एग्जाम में पूछा गया था, बंदे का नाम नहीं पूछा, पूछ लिया वो किस कंट्री से है, वो इन्हीं के बारे में था। बताया मैंने आपको कई बार। वैसे त्रिनिदाद व टोबैगो देश के हैं ये। एंटोनियो गुटेरेस की बात करें, ये पुर्तगाल से हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल हैं। और यूएनओ की बात करें, स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 को। इसके पहले सेक्रेटरी जनरल पूछूंगा तो ट्रिग वैली उनका नाम है, वो नॉर्वे से थे। ये भी थोड़ा सा ध्यान में रख लेना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताओ, अभी हाल ही में राजस्थान के ध्रुपद गायक लक्ष्मण भट्ट का निधन हो गया। आपसे पूछ रहे उन्हें भी 2024 में कौन सा पद्म पुरस्कार मिला था? तो आंसर होगा पद्मश्री। तो अभी 2024 में ही पद्मश्री पुरस्कार यानी कि भारत के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान के लिए इनको चुना गया था। राजस्थान के ध्रुपद गायक पंडित लक्ष्मण भट्ट तेलंग इनका पूरा नाम है और अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। बीमार चल रहे थे काफी टाइम से ये, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट बनता है। दो कारण से इनका नाम न्यूज में आ गया। देखो, एक तो अभी निधन वाले केस में हाल ही में निधन आ गया तो ऑबिचुरी सेक्शन में जाएगा इनका नाम, और अभी पद्मश्री के लिए इनको चुना गया तो अवार्ड वाले सेक्शन में इनका नाम न्यूज में रहा था। तो दो कारण से नाम न्यूज में रहा तो नाम इंपॉर्टेंट है। और अगर आप राजस्थान के स्टूडेंट हैं, स्टेट एग्जाम दे रहे हैं तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फिर आपके लिए। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में, फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार विजेता डॉक्टर ईश्वर चंद्र वर्मा का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो आंसर होगा चिकित्सा। तो ईश्वर चंद्र शर्मा जेनेटिक्स मेडिसिन विशेषज्ञ थे ये। उन्हें जेनेटिक्स के क्षेत्र में योगदान के लिए 2023 में पद्मश्री पुरस्कार भी मिला था और उससे पहले 1983 में बीसी रॉय राष्ट्रीय पुरस्कार से भी वो सम्मानित किए गए थे। बाकी आपको बता दूं कि उन्होंने 1968 में एम्स दिल्ली में भारत का पहला अनुवांशिक केंद्र स्थापित किया था और अभी इनका निधन हो गया। आप जानते हो चिकित्सा यानी कि मेडिसिन के क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार किसे मिला था? कैटलिन कैरिको और ड्रू विस्मैन को। और अभी आप ही में से बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे मैसेजेस किए थे, उसमें कई स्टूडेंट ने बताया अभी नोबेल पुरस्कार के ऊपर दो प्रश्न पूछे गए थे उनके एग्जाम में। मेरे ख्याल से शायद उत्तर प्रदेश में आर ओ ए आर ओ का पेपर था या कोई और था, मेरे को एग्जैक्टली ध्यान नहीं आ रहा, लेकिन उन बालक का, उन स्टूडेंट का मैसेजेस में ये ध्यान है कि नोबेल प्राइज के दो प्रश्न पूछे गए थे। तो अगर आप में से कोई वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो उनको बता रहा हूँ, बाकियों को तो पता है कि नोबेल पुरस्कार के ऊपर मैंने Tricky Video बना दिया है। अगर वो वीडियो आप एक बार देख लोगे तो उसके बाद किसी भी एग्जाम में कभी भी यहाँ से प्रश्न आएगा तो आप गलत नहीं करोगे। तो वो वीडियो एक बार देख लेना।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में विश्व मैराथन रिकॉर्ड धारक केल्विन किप्टम का अभी निधन हो गया। आपसे पूछ रहे हैं वे किस देश के थे, तो आंसर होगा केन्या। तो वर्ल्ड मैराथन में इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था, रिकॉर्ड धारक हैं ये, इनका रिकॉर्ड अभी किसी ने नहीं तोड़ा है। नाम था केल्विन किप्टम और अभी एक्सीडेंट हो गया और उसमें इनका निधन हो गया। इन्होंने अभी शिकागो मैराथन में ही वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। ये एक लॉन्ग डिस्टेंस रनर थे और केन्या के थे ये, अभी हाल ही में निधन हो गया। तो ऑबिचुरी सेक्शन की न्यूज़ है ये, ध्यान में रखना। फिर अगला प्रश्न है, अभी फरवरी 2024 में आयोजित आदि महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? तो आंसर होगा द्रौपदी मुर्मू जी। अभी 10 फरवरी 2024 को ही वार्षिक राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव है ये आदि महोत्सव, अभी इसका आयोजन किया गया। कहाँ पे? नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में, और इसका उद्घाटन किया हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने। और इस महोत्सव का आयोजन किसने किया? तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तत्वावधान में ट्राइफेड ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया 10 से लेके 18 फरवरी 2024 तक। तो इसमें क्या होता है? तो इसमें आदिवासी कला, हस्तशिल्प, प्राकृतिक उपज और स्वादिष्ट आदिवासी व्यंजनों का प्रदर्शन यहाँ पे किया जाता है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में दोस मोचे महोत्सव का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा लद्दाख में। तो फेस्टिवल का नाम है दोस मोचे महोत्सव। कहाँ पे मनाया गया? लद्दाख में। लद्दाख में भी ये दो स्थानों पे मनाया जाता है, मुख्य रूप से लेह में और लिकिर में। ये बौद्ध मठ का फेस्टिवल है, इसमें मुखौटा पहन के नृत्य किया जाता है और बुराई को खत्म करने के लिए ये फेस्टिवल होता है। कहाँ पे होता है? लद्दाख में, ये याद रखना है। अच्छा, लद्दाख से और कौन से महोत्सव आपको याद आते हैं? एक लद्दाख में लोसर फेस्टिवल मनाया जाता है, लद्दाख में जांस्कर महोत्सव आप मनाते हो, हेमिस फेस्टिवल ये भी लद्दाख का है, स्पितुक गस्टर फेस्टिवल ये भी लद्दाख में मनाया जाता है। फिर बताओ, अभी हाल ही में अंटार्कटिका के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए क्विनलिंग स्टेशन को किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा चाइना ने। तो अभी चाइना ने रॉस सागर में इनएक्सप्रेसिबल द्वीप पर अपना नया रिसर्च सेंटर क्विनलिंग का उद्घाटन किया है, इसको लॉन्च किया है। और इस तरह से ये चीन का पांचवा अनुसंधान स्टेशन है, रिसर्च सेंटर है वहां पे। वैसे अंटार्कटिका में हमारे भी तीन अनुसंधान केंद्र हैं, यानी कि रिसर्च सेंटर है। कौन कौन से हैं? दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। अगर पूछे पहला कौन सा था तो दक्षिण गंगोत्री था, मैंने सीक्वेंस वाइज ही आपको बताए हैं। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि भारत ने आर्कटिक के अध्ययन के लिए कौन कौन से मिशन लॉन्च किए थे, तो वहां पे एक ही है हमारे पास, हिमाद्री। तो आर्कटिक और अंटार्कटिक वो क्या पूछ रहा है इस पे ध्यान रखना। अंटार्कटिक जो साउथ वाला पार्ट है, आर्कटिक ऊपर नॉर्थ पोल वाला। और अगर पूछे अंटार्कटिका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम क्या है? Mount Vinson massif. और अंटार्कटिका का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी का नाम है माउंट इरेबस। तो।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में महासागरों और वायुमंडल का अध्ययन करने के लिए पेस मिशन किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा नासा ने। तो अभी नासा ने ये पेस मिशन लॉन्च किया है। किस रॉकेट से लॉन्च किया? फॉल्कन 9 से, जो कि स्पेस एक्स का है, एलन मस्क की कंपनी है। क्यों लॉन्च किया? तो एटमॉस्फेयर और महासागरों की स्टडी करने के लिए। पेस का मतलब हो गया यहाँ पे plankton, aerosol, cloud, ocean ecosystem. अच्छा, पहले हम नासा की बात करते हैं। नासा मतलब national aeronautics and space administration, जिसकी स्थापना होती है 1958 में, हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और इसके एडमिनिस्ट्रेटर प्रशासक कौन है? बिल नेल्सन है। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में जारी हुरुन इंडिया 500 सूची में भारत की सबसे मूल्यवान गैर सूचीबद्ध प्राइवेट कंपनी कौन सी बन गई? तो आंसर होगा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। तो अभी हुरुन इंडिया 500 कंपनियों की लिस्ट जारी की गई है। इसमें भारत की उन प्राइवेट कंपनियों को शामिल किया गया है जो कि शेयर मार्केट में, इक्विटी मार्केट में लिस्टेड नहीं है और इनमें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया 1.92 लाख करोड़ के मूल्यांकन के साथ भारत की सबसे मूल्यवान गैर सूचीबद्ध प्राइवेट कंपनी बन गई है। इसके बाद national stock exchange of India, Megha engineering, Zoho, Swiggy वगैरह है। और वहीं मैं आपको बता दूं कि भारत की सबसे मूल्यवान लिस्टेड कंपनी कौन सी है तो रिलायंस इंडस्ट्रीज है। मतलब जो शेयर मार्केट में लिस्टेड है उस मामले में जो सबसे मूल्यवान प्राइवेट कंपनी है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज है। और वहीं गैर लिस्टेड यानी कि नॉन लिस्टेड कंपनी में अगर भारत की सबसे मूल्यवान प्राइवेट कंपनी देखेंगे तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है। दोनों मैंने आपको बता दिया अंतर, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, उन्होंने जनरल बिपिन रावत जी की प्रतिमा का उद्घाटन किया, कहाँ पे? तो आंसर होगा देहरादून में। तो अभी हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, उन्होंने उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उनके साथ जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का स्टेचू का भी उद्घाटन किया। कहाँ पे किया? उत्तराखंड के देहरादून के टॉन्स ब्रिज स्कूल में। जनरल बिपिन रावत जी की बात करें तो ये भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। वैसे अभी दूसरे नंबर के हैं कौन? जनरल अनिल चौहान। और आपको याद होगा अरुणाचल प्रदेश में किबिथू गैरिसन में एक सैन्य शिविर का नाम उनके नाम पे रखा गया था, जनरल बिपिन रावत जी के नाम पे। इनके नाम पे एक बुक भी हमने पढ़ी थी अभी, Bipin the man behind the uniform, लिखा था रचना बिष्ट रावत ने। नेपाल के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में उनके सम्मान में एक घंटी भी लगाई गई थी। और उत्तर प्रदेश में मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम उन्हीं के नाम पे रखा गया था। अभी बिल्कुल लेटेस्ट में आपको बताऊं तो जम्मू कश्मीर के बारामूला में जो झेलम स्टेडियम है उसका नाम बिपिन रावत जी के नाम पे रखा गया था। ये कुछ दिन पहले ही पढ़ा था हमने।
चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में चर्चा में रही C A R T cell therapy का संबंध किससे है? तो आंसर होगा कैंसर से। तो अभी C A R T cell therapy को मंजूरी मिल गई है और अभी इससे पहला मरीज ठीक भी हो चुका है, ये एक बहुत ही अच्छी बात है। तो इसका उपयोग ल्यूकेमिया के इलाज में होने वाला है, मतलब ब्लड कैंसर के इलाज में। देखो यहाँ पे सी ए आर का मतलब होता है काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर्स, और टी सेल्स क्या होते हैं? ये एक प्रकार के डब्ल्यू बी सी है, श्वेत रक्त कोशिकाएं, व्हाइट ब्लड कॉर्पसेल्स। तो ये क्या काम करते हैं? ये शरीर को संक्रमण से बचाने में मदद करते हैं। आप ऐसे समझ लो ये हमारे शरीर का डिफेंस सिस्टम है, ये हमारे शरीर की आर्मी है। जब भी कोई वायरस वगैरह हमारे शरीर में जाता है तो ये उससे लड़ते हैं, पर ये कैंसर सेल से लड़ने में उतने ताकतवर नहीं रहते हैं। तो अब हम क्या कर रहे हैं, इस थेरेपी के थ्रू इसकी ताकत को बढ़ा रहे हैं। मैं आपको समझाता हूं कैसे। तो आप फोटो से देखो, आपको आसानी से समझ में आएगा, बिल्कुल आपकी भाषा में मैं आपको समझाऊंगा। देखो एक कैंसर रोगी, एक कैंसर पेशेंट है, हमने क्या करा, उसकी बॉडी से ब्लड निकाल लिया, उस ब्लड में से हमने टी सेल को अलग कर लिया, फिर उस टी सेल में हमने सी ए आर ऐड कर दिया। तो अब उस टी सेल को हम टी सेल नहीं कहेंगे, अब हम उसे कहेंगे C A R T cell. अब उस टी सेल की ताकत बढ़ चुकी है क्योंकि वो C A R T cell बन चुका है। अब हम इसको वापस से उस पेशेंट की बॉडी में डाल देंगे, तो अब इसकी ताकत बढ़ गई। हमने कहा था ना टी सेल क्या काम करते हैं, डिफेंस का काम करते हैं, आर्मी है ये हमारी शरीर की, और अब इस आर्मी की हमने ताकत को बढ़ा दिया है। तो अब ये कैंसर सेल को नष्ट कर देगा, उससे लड़ पाएगा, उसको नष्ट कर देगा। समझ गए ना, क्योंकि हमने इसकी ताकत बढ़ा दी इस थेरेपी के थ्रू। तो ये जिस लैंग्वेज में आपको समझ में आए वैसे ही मैंने आपको ये समझा दिया। तो ये है C A R T cell therapy, इसका संबंध कैंसर से है, इसको मंजूरी मिल गई। इसका पहला, इसका मतलब जो पहला मरीज था इस थेरेपी से वो ठीक भी हो चुका है, कैंसर मुक्त हो चुका है। सी ए आर की फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी, कैसे प्रोसेस होता है, क्या काम होता है, वो सब मैंने सब मैंने समझा दिया। एक और पॉइंट देख लो, आप पूछोगे इसको डेवलप्ड किसने किया इस थेरेपी को, तो आई I T Bombay में स्थापित एक कंपनी है इम्यूनोस ए सी टी। तो भारत की ये पहली स्वदेशी C A R T cell therapy है जिसे कहा गया नेक्स्ट सी ए आर नाइनटीन। ये भी नाम आपको देखने को मिलेगा, तो ध्यान में रखना। फिर आपसे पूछ रहे, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय लघु चाय धारक परिसंघ का 25वां सत्र पहली बार भारत में कहां पे आयोजित हुआ? तो आंसर होगा असम में। तो अंतर्राष्ट्रीय लघु चाय धारक परिसंघ यानी कि confederation on international small tea holders, और अभी इसकी 25वीं बैठक हुई है, कहाँ पे? भारत में हुई है। भारत में पहली बार इसकी बैठक हुई है तो प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत में भी कहाँ पे? असम के गुवाहाटी में। और इस बैठक में ये बोला गया कि जो ये जो अंतर्राष्ट्रीय लघु चाय धारक परिसंघ है, अभी तक इसका मुख्यालय आपको चीन में मिलेगा, लेकिन कहा गया कि अब इसका मुख्यालय को चीन से भारत में शिफ्ट किया जाएगा और अभी भारत को दो वर्ष के लिए इसका अध्यक्ष भी बनाया गया है। अच्छा, इसी तरह से याद रखना कि अंतर्राष्ट्रीय कॉफी सम्मेलन जो भी 2023 में हुआ था वो भी पहली बार ही हुआ था भारत में। भारत में भी कहाँ? बंगलुरु में हुआ था और उसमें ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था रोहन बोपन्ना को, वो भी याद रखना। रोहन बोपन्ना इनका संबंध टेनिस से है। अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन मेंस डबल का खिताब जीत-, जीता था इन्होंने।
और अभी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की 141वीं बैठक हुई थी, वो मुंबई में हुई थी। और इसकी भी खास बात क्या है, ये भारत में दूसरी बार इसकी बैठक का आयोजन हुआ था। और इसके अलावा 2023 में अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का आयोजन भी हुआ था, ये भी भारत में पहली बार हुआ था। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में विज्ञान के क्षेत्र में महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो आंसर होगा स्वाति। तो अभी ये 11 फरवरी की ही बात है, 11 फरवरी 2024 को विज्ञान के क्षेत्र में महिलाओं को प्रोत्साहित करने के लिए केंद्र सरकार के जो प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार हैं प्रोफेसर अजय कुमार सूद, उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी में स्वाति पोर्टल को लॉन्च किया है। आप जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनमें हो सकता है किसी लड़की का नाम स्वाति भी हो, तो देखो आपके स्वाति नाम की फुल फॉर्म भी है भैया, क्या है? Science for women a technology and innovation. तो अपने नाम की फुल फॉर्म याद रख लेना अब आप। तो ये एक इंटरेक्टिव डेटाबेस है और भारत में अपनी तरह का पहला है। इसे किसने तैयार किया? तो National Institute of Plant Genome Research ने। तो इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव मतलब मुख्य उद्देश्य यही है कि साइंस की फील्ड में, जिसे आप स्टीम कहते हो, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स, तो इसमें जेंडर रेशो को सुधारना, मतलब महिलाओं को इस फील्ड में लाना।